जय सिया राम, वंदे मातरम, हर हर महादेव। आज हम आपको एक बहुत दुर्लभ जानकारी फिर देने जा रहे हैं। आज बाबा जी हमारे साथ में फिर से हैं और ये हमें एक ऐसा दुर्लभ जो है नुस्खा बताने जा रहे हैं कि जैसे आजकल क्या है खान पान में मैदे वाली चीज़ें ज़्यादा उपयोग में आ रही हैं। बड़े लोग भी कर रहे हैं, बच्चे विशेष करके बिस्किट खाना, नमकीन खाना, चिप्स पापड़ खाना, तो उनके आंतों में पुराने से पुराना मल जमा होता रहता है और उसमें क्या है कि जो कृमि है, वो कृमि जो है विकृत हो जाते हैं और कृमि की संख्या बढ़ जाती है और वो पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब कर देते हैं बच्चों को।
हम्म।
खाया पिया लगता नहीं है और दूसरा क्या होता है कि बच्चा लगातार कमज़ोर होता रहता है, चिड़चिड़ा होता रहता है और अस्वस्थ होता चला जाता रहता है। और होता क्या है कि उसके जो रस हैं वो रस शरीर में यूटिलाइज नहीं हो पाते हैं और वो बीमार होने लगता है। तो उस स्थिति में क्या करें? दो इलाज है, या तो हम जा कर के जो तमाम उल्टी सीधी पद्धतियों से बनी हुई दवाइयाँ हैं उसको लेकर के आएँ, खिलाएँ और उसको एक नई बीमारी के चंगुल में फंसा दें, या हमारे प्रकृति में ही मौजूद ऐसी क्या चीज़ें हैं जिसको अगर हम खा खिला लें तो जिसका साइड इफ़ेक्ट ज़ीरो और प्रभाव एकदम बेहतरीन। हम कह रहे हैं दो दिन बाद भी प्रभाव आएगा तो गया तो कुछ नहीं, लगा आपका एक रुपये भी नहीं। बस चूँकि हम करना नहीं चाहते हैं, इसी को लेकर के हम भटकते रहते हैं जगह जगह। तात्कालिक हमको थोड़ा बहुत लाभ मिल गया तो हम तुरंत के तुरंत सब भूल जाते हैं कि उस उसका मतलब जो दूरगामी परिणाम होगा दीर्घकालिक, वो कैसा होगा।
भूल जाते
तो उस बीमारी में करना यह है कि जो पपीता है, पपीते का किसी भी भाग का रस ले लीजिए, कहीं भी आप कोई चीज़ पिन करेंगे तो वहाँ उसका दूध टपकेगा। उसके दो चार बूंद को एक बतासे में ही रख लीजिए, सबसे आसान बतासे में टपका लीजिए और बच्चे को रात को सोते समय खिला दीजिए ना। तो सोते समय अगर आप खिला देते हैं तो आप ये समझिए कि जो कृमि है, जितने भी कीड़े हैं पेट के, दो तीन दिन में वो सारे कीड़े निकल के बाहर हो जाएंगे। तो आप देखिए कितना सहज, पपीता तो हर कोई पहचानता है, उसकी पहचान आसान है, हर कोई जानता है। आपको बस इसका उपयोग करना है, उपयोग करना है, इसके चमत्कार को देखना है, लोगों के बीच में फैलाना है और ऐसे ही प्रकृति का गुणगान करते रहना है।
डॉक्टर डॉक्टर लोग जो हैं अंत में पपीता खाने को बताते हैं।
हाँ, अंत में डॉक्टर पपीता खाने को बताता है कि आप पपीता खाइए तो पेट के कीड़े मर जाएंगे, पेट साफ रहने लगेगा।
हैं? पपीता खाइए। हाँ।
लेकिन कोई ये नहीं बताएगा कि आपको कीड़े की दवा की ज़रूरत नहीं है, आप जो है, क्योंकि इसको दवा को भर करके तो दिया नहीं जा सकता, तो इसका व्यापार नहीं हो सकता, तो इस वजह से इसको ज़्यादा जो है विस्तारित नहीं करते हैं।
हाँ। हाँ हाँ।
वो बाद में बताएंगे कि पहले आप हमारी दवा खा के बीमार हो जाओ, फिर आप जो है वो करो।
हाँ अभी दवा करते रहें।
तो आप पहले जो है इसके जो है चार पांच बूंद जो दूध निकलता है उसको बतासे में टपका करके या किसी भी खाने वाले वस्तु में टपका करके आप उसका उपयोग कराएं और इसका चमत्कार देखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं ताकि ये जानकारियां लोगों में विस्तारित हो सके। चैनल को सब्सक्राइब करें। जय सिया राम, वंदे मातरम, हर हर महादेव।